माता तुलसी को रविवार और एकादशी के दिन किसी भी प्रकार से जल, दूध या अन्य कोई रस अर्पण नहीं करना चाहिए, क्योंकि माता तुलसी इस दिन व्रत से रहती हैं। हालांकि आप यदि एकादशी के दिन उन्हें मात्र पांच चीज अर्पित करेंगे तो माता तुलसी का आशीर्वाद मिलेगा और आपके घर में कभी भी धन समृद्धि की कमी नहीं रहेगी। माँ तुलसी के पास घी का दीपक प्रज्वलित करें। माता तुलसी इससे प्रसन्न होकर आशीर्वाद देगी और उनके आशीर्वाद से आपके घर में माता लक्ष्मी का वास होगा। तुलसी के पौधे पर गन्ने का रस अर्पित करना भी शुभ माना जाता है। माँ तुलसी पर सुहाग का सामान भी अर्पित करते हैं। उन्हें लाल रंग चुनरी ओढ़ाएं और हल्दी, कंकु और गंध अर्पित करें। लाल चुनरी चढ़ाने से जीवन में सुख, समृद्धि और वैभव की प्राप्ति होती है। एक पीले धागे में 108 गठान लगाएं और उसे तुलसी के गमले में बांधकर माता से प्रार्थना करें। इससे घर में सुख शांति बनी रहेगी। निर्जला एकादशी के दिन माता तुलसी को लाल कलावा जरूर बांधे। इससे जहां भगवान विष्णु और माता तुलसी की कृपा बनी रहेगी, वहीं आपकी मनोकामना पूर्ण होगी।